आपको एक ऐसे गंभीर जन मुद्दे से अवगत कराने का काम, इसकी साफ सफाई और इसके पाइपलाइन
के लिए हम लोग कई बार दो वर्ष हम लोग दौड़े तब।
भी कर दिया, जो मेंटेनेंस का काम था। नमस्कार, जोहार, D Focus चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राम नारायण शर्मा। D Focus आज आपको एक ऐसे गंभीर जन मुद्दे से अवगत कराने का काम कर रहा है जिससे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे, हैरान हो जाएंगे कि किस तरह जनहितैषी मुद्दों को लेकर सरकार द्वारा और Bokaro इस्पात प्रबंधन द्वारा किए गए टेंडर के बाद वह जनहितैषी काम और ज़्यादा गंभीर रूप से लोगों के बीच गंभीर समस्या का कारण बन जाता है। मैं इस समय आपको जो ये दृश्य दिखा रहा हूँ, इस दृश्य को ज़रा ध्यान से देखिए तो आपको कुछ कुछ समझ में आ जाएगा कि मैं कहाँ खड़ा हूँ। ये आपका वह क्षेत्र है जिसको धनडबरा ऑक्सीजन फंड का प्राइमरी फंड का एक नंबर का सेट नंबर दो का नज़ारा है। अब ज़रा ध्यान से देखिए, इसका अभी 2019 में इसकी साफ सफाई और इसके पाइपलाइन और दूसरी चीज़ों के मरम्मतीकरण को लेकर 24 लाख रुपए का टेंडर होता है। Bokaro इस्पात प्रबंधन इस पूरे पॉन्ड की साफ सफाई को लेकर, क्योंकि इस पॉन्ड को आप जानते हैं कि ये पोल्यूशन फैलाने का सबसे बड़ा कारक बन सकता है इस पूरे क्षेत्र में, क्योंकि इसके अगल-बगल में सैकड़ों गांव हैं और उन गांव के लोगों की जान जोखिम में Bokaro इस्पात प्रबंधन नहीं डाल सकता, जिसको लेकर 2019 में 24 लाख का टेंडर निकालता है। इसकी साफ सफाई, इसके नालियों की, इसके पाइप की और इसके चैम्बर के मरम्मतीकरण को लेकर। लेकिन जिन शर्तों को लेकर यह टेंडर निकाला जाता है, उन शर्तों का क्या कुछ हुआ, आप ज़मीनी हकीकत देख लीजिए। ये जो आपके सामने इस पाइपलाइन से जुड़ा हुआ पाइप है और उसका चैम्बर है, इसके कहा दिया गया कि इसका मरम्मतीकरण हो गया, लेकिन आप जरा ध्यान से देखें कि इसमें किस तरह पेड़ उगे हुए हैं और उन्नीस को निकला हुआ इस टेंडर का नज़ारा आप देखिए कि इसका किस तरह आपको भी लगेगा कि क्या सचमुच इसका मरम्मतीकरण हुआ या ऐसे ही इसको सिर्फ टेंडर के बहाने सब कुछ लीपा पोती कर दी गई। Bokaro इस्पात प्रबंधन के जो कहना है कि वे क्वालिटी से कोई समझौता नहीं करेंगे, लेकिन आप नज़ारा को देख लीजिए कि जिस जन समस्या को लेकर उन्होंने 24 लाख रुपए की बड़ी राशि निर्गत की, उन 24 लाख रुपए का कैसे यहाँ बंदर बाट हुआ और सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति की गई। साफ सफाई के नाम पर जिस मिट्टी को 180 फुट की दूरी पर फेंका जाना था उसको सिर्फ पौंड के तालाब का जो किनारा है उसी के ऊपर फेंक दिया जाता है। और साफ सफाई देख लीजिए कि इसमें चारों तरफ जल कुंभिया उसी तरह उगी हुई है। सफाई के नाम पर किस तरह बंदरबाट हुआ है इस टेंडर को लेकर, इसी को लेकर इस समय हम लोग यहाँ उपस्थित हैं और इस जनहित से मुद्दा को लेकर D Focus लगातार आपको इसके दृश्य को दिखाने का काम कर रहा है। और इससे लेकर हम लोग आइए जुड़ते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ समस्या है और कितना काम से यहाँ के लोग संतुष्ट है, इस क्षेत्र के लोग संतुष्ट हैं, जिनको यहाँ मछली पालन की जिम्मेदारी दी गई है, उनके प्रतिनिधि इस समय हमारे साथ हैं, उनसे जुड़ते हैं और जानते हैं कि ये जो काम अब इनको कहा जा रहा है बार बार कि अब आप अपना जिम्मा लीजिए, तो क्या इस तरीके से वो अपनी जिम्मेदारी लेने को तैयार हैं। इस समय हमारे साथ धनडबरा साइड में ये जो एरिया है यहाँ पर शैलेंद्र राय जी मौजूद है। शैलेंद्र राय जी, कहा जाता है कि Bokaro इस्पात प्रबंधन ने जब टेंडर निकाला आप लोग खुश हुए कि जनहितैषी काम को लेकर Bokaro इस्पात प्रबंधन शुरुआत किया है और आप लोगों ने तुरंत आपकी जो जिम्मेदारी है उसको तुरंत टेंडर वाले को दे दिया कि आप जरूर जल्दी काम कीजिए और जल्दी से अच्छी तरह से काम करके हमें तालाब सौंपिए।
हम्म।
काम हुआ?
काम अभी तक तो आप भी देख रहे हैं कि इस पर धरातल पर कुछ भी नहीं हुआ है। इसको लेके हमने ना कि सिर्फ स्वास्थ्य विभाग को लिखा, बल्कि Bokaro के मैनेजिंग डायरेक्टर, हमारे जो टेंडर सेल के हैं एजीएम अनुराग शर्मा जी, उनको भी हमने लिखा और बार बार लिखा कि सर इसका एक बार सर्वोच्च स्तरीय जांच कराया जाए, चूँकि ये विस्थापित श्रेणी एक को आरक्षित है और चूँकि हम विस्थापित हैं, मेरा ज़मीन पर यहाँ सारा कुछ बना हुआ है, तो इस पर किसी भी तरह का घोटाला हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस तीन नंबर सेट नंबर दो का टेंडर के लिए हम लोग कई बार, दो वर्ष हम लोग दौड़े तब जाके इसका टेंडर निकला और निकलने के बाद इस पर सारा कुछ जो आप देख रहे हैं कि कितना काम हुआ है। यहाँ एमडी, हम लोग इस बार आशा में थे कि जो एमडी बोले कि नहीं हम उस पर गंभीरता से हर समस्या को लेकर काम करेंगे, कहीं भी जीरो टॉलरेंस का हम न अपनाएंगे, लेकिन यहाँ पर किसी भी प्रकार का नहीं। हमने एमडी को बार बार पत्र लिखा, एक बार नहीं, आपको हम सारा शेयर कर देंगे।
स्वास्थ्य विभाग के आपको दिए हुए हम्म,
नहीं, वो पेपर मेरे पास उसकी है, प्रति मेरे पास है, आप दिखा रहे हैं। और जब ये टेंडर हो इस तरह की होती है, लोग कहते हैं कि अक्सर Bokaro इस्पात प्रबंधन के जो बड़े अधिकारी होते हैं या टेंडर लेने वाले लोग होते हैं, आपस में उनकी एक मिली भगत होती है, अंडरस्टैंडिंग होती है।
हम्म।
उसके तहत इसी तरह जो Bokaro इस्पात प्रबंधन के जनहितैषी चीज़ों के लिए राशि की निर्गत की जाती है, उसका वे बंदर बात करते हैं। तो क्या इस बार भी वही हुआ?
इस बार बंदरबाट नहीं, पूरा राशि बंदरबाट हुआ है, कुछ भी काम नहीं हुआ। आप अगर देखेंगे कि ये तालाब, आपको लग रहा है सर कि यहाँ पर 24 लाख का काम हुआ है, मिट्टी सफाई हुआ है, डेढ़ मीटर मिट्टी काटना था, एक फुट मिट्टी काटा हुआ है। बाकी
और जो टेंडर वाले लोग होते हैं कैसे बंदरवाट कर लेते हैं इस राशि की। और अब जो यहाँ मछली पालन करने वाले हैं शैलेंद्र राय जी, उनको दबाव बनाया जा रहा है कि आप इसको हैंड ओवर ले लीजिए और इसी तरह इसमें पानी भर दीजिए। तो आप समझ सकते हैं कि अगर इसके अंदर पानी डाल दिया जाए तो इसका क्या कुछ होगा, इसके जो मेड़ है वो टूट जाएंगे दबाव की वजह से और सारी जिम्मेदारी इन पर आएगी। ये जो पाइपलाइन का काम आप बता रहे हैं, Bokaro इस्पात प्रबंधन ने कहा कि साफ सफाई के साथ साथ पाइपलाइन और इसके चैम्बर को मरम्मतीकरण की भी राशि इसमें निर्गत थी।
हम्म। हाँ। हाँ, और साथ में हमको जो इन्होंने लेटर हमको जो भेजा कि टेंडर के समय कि हम आपका तालाब ले रहे हैं, जब तालाब का साफ सफाई और पूरा काम होने का मेड़ का रिपेयर, मेड़ बनने तक आप वो भी देख लीजिएगा, आपको हम दिखा देंगे कि मेड़ हमको नहीं दिखता है। अगर किसी माइक्रोस्कोप से, अगर बीएसएल के पदाधिकारी को किसी माइक्रोस्कोप से दिखता होगा तो वो मैं नहीं बोल सकता हूँ, जो जांच में आए और उनको मेड़ दिखा, हमको नहीं दिखता है। आप भी देखिए, आपको भी नहीं दिखेगा, वो लोग कोई माइक्रोस्कोप लेके आते हैं। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि भाई ये कौन सा इंच और टेप है जिससे ये पता चलता है कि ये 180 फीट दूर है। हो सकता है कि बीएसएल का कोई अलग इंच टेप होगा, जो हम लोग फीट में नापते हैं वो सेंटीमीटर या मिलीमीटर में नापते होंगे, तो उसका मैं नहीं बोल सकता हूँ। लेकिन भारत जो, भारत सरकार जो मान्यता दिया है उसके अनुसार ये 180 फीट कहाँ से आपको दिखता है? हाँ, आप तीन ये ऑक्सीडेशन पेंट सेट टो का पानी मिट्टी को उठाकर सेट पाँच में डाल रहे हैं।
फाइव में
उसके बाद हम जब वहाँ पर बोलते हैं तो बोलते हैं उसका भी टेंडर हम निकाल देंगे, आपको उसका देखने का जरूरत नहीं है। तो भाई जब इसका काम नहीं हो रहा है तो उसका काम आप कब कीजिएगा? मतलब इसका मिट्टी उठा के आपको उसमें डालना है, उसका मिट्टी उठा के फिर इसमें डालना है। हम अगर सालों साल अगर बीएसएल प्रबंधन को ये तालाब हैंडओवर ही रखेंगे तो हम जो टेंडर दिए हैं साथ में जीएसटी दिया अठारह परसेंट, ये भी गौर करने वाली बात है कि अठारह परसेंट
मत्स्य विभाग में जो मछली पालन की बात होती है उसमें केंद्र सरकार का ऐसा कुछ नियम है कि उसमें जीएसटी नहीं लिया जाता है, अब से जीएसटी भी लिया जा रहा है।
अठारह परसेंट जीएसटी और उसका बिल हमको जीएसटी बीएसएल लिया है और उसका बिल जो हमको दिया है वो जीएसटी के रूप में हमको बिल नहीं दिया है।
मतलब ये सेल बीएसएल ले रहा है।
वो मांगा है हमसे कि भारत सरकार के आदेश के अनुसार आपको जीएसटी अठारह परसेंट देना है, हमने दे दिया, लेकिन उसका बिल हमको क्या देता है? लाइसेंस फी। आज तक लाइसेंस हमको नहीं मिला है, तो लाइसेंस फी किस लिए लेता है बीएसएल हमको ये भी मालूम नहीं है।
खैर हमने आरटीआई किया हुआ है, अपना जवाब देंगे।
अब विस्थापित हैं।
हम विस्थापित श्रेणी एक। ये ये जो ये जो है
श्रेणी एक के विस्थापित है और श्रेणी एक के चाहे आप जिस क्षेत्र में जाइए, चौंसठ मौजा चौरासी गांव की बात होती है Bokaro इस्पात प्रबंधन में, ये धनडबरा पुनर्वास क्षेत्र है, धनडबरा साइट है जो मूल गांव है, उसके यहाँ ये पौंड बने हुए हैं ताकि Bokaro इस्पात प्रबंधन के जितनी गंदगी है यहाँ आके इसी पौंड में उसका क्लियरेशन होता है, मतलब साफ सफाई की जाती है। उसके बाद इस पानी को कहा जाता है कि गरगा नदी पर डाला जाता है।
हाँ।
लेकिन ये जो 24 लाख रुपए की बात हो रही है, जिसको लेकर हम बार बार कह रहे हैं कि कितने बड़ी बंदरबाट हुई है इस 24 लाख रुपए में, इसका आप नज़ारा देख सकते हैं कि ठीक उस तालाब के ऊपर ही मिट्टी डाल दी जाती है, चैम्बर वैसे के वैसे ही टूटे फूटे हैं, उसमें पेड़ उगे हुए हैं, पाइपलाइन की वही स्थिति है, इसमें कहीं कुछ नहीं होता है। लेकिन Bokaro इस्पात प्रबंधन को द्वारा जिसको टेंडर दी जाती है वो यहाँ से काम करके निकल जाते हैं। अब पैसा उनको मिला या नहीं मिला ये तो Bokaro इस्पात प्रबंधन को लेकर देखना है। लेकिन बीएसएल के जो प्रभारी एमडी साहब है उनका कहता है, कहना है कि वे क्वालिटी काम से समझौता नहीं करेंगे। तो क्या Bokaro इस्पात प्रबंधन के जो प्रभारी प्रबंध निदेशक हैं उनको इस जगह पे आने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी? क्योंकि वही बार बार कहते हैं कि वे क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो करप्शन को लेकर इस तरह अगर उनके क्षेत्र में Bokaro इस्पात और सेल के राशियों की इस तरह बंदरबाट की जाती है तो कि वे कब जागेंगे? उन्हें एक बार ज़रूर अपने क्षेत्र में भ्रमण करना चाहिए, लोगों से मिलने चाहिए, उनको इस तरह के बार बार आवेदन भी जाते हैं, उस आवेदन को संज्ञान में लेना चाहिए कि ज़मीनी स्तर पर क्या कुछ काम हो रहा है। अब इस क्षेत्र के लोग और शैलेंद्र कुमार राय का साफ साफ कहना है कि अगर इस तरह का काम होता रहा तो वे सरकार के दायरे में जाएंगे, आगे इनके बहुत सारे विकल्प है वहाँ जाएंगे, लेकिन इस तरह सरकारी राशि का दुरुपयोग नहीं होने देंगे और इस तरह वे अपने जिम्मे ये तालाब को नहीं लेंगे, क्योंकि इसके बाद जो भी घटना घटेगी शैलेंद्र राय जो प्रतिनिधि हैं इस तालाब के देखभाल करने वाले, मछली पालन करने वाले, उनका कहना है कि इस तरह की जिम्मेदारी नहीं लेंगे, क्योंकि आगे चलकर जो भी घटना दुर्घटना होगी इनके ऊपर आएगी। बाबा टेंडर हुआ था यहाँ पर, अभी पिछला जो नीचे वाला तालाब है पौंड का टेंडर हो गया, बीएसएल कहता है कि साफ सफाई भी कर दिया, जो मेंटेनेंस का काम था पाइप का और दूसरी चीज़ों का वो भी कर दिया, आप आप हैंड ओवर लेंगे?
हम कैसे लेंगे? तो पूरा जाम है, पानी नहीं आता है। पानी आएगा तो तीन नंबर में भर जाए, निकलने का रास्ता नहीं है।
नहीं है,
उसमें कचरा भरा हुआ है। अभी लेंगे तो हम फंस जाएंगे। कहाँ पैसा पाएगा ना हम उसको सफाई करके उसका टेंडर का जो पाइपलाइन का काम है वो बना दे।
वो तो बोला बना दिए, सब कुछ कर दिए, क्या आपको लगता है कि काम हुआ है?
काम कुछ नहीं हुआ है, बना दिया है, कहाँ से पानी निकलता है, सब पूरा जाम है।
चैम्बर उसी तरह टूटा हुआ है, पाइप भी उसी तरह जाम है, तो बोला मरम्मती मर अच्छा।
हाँ ऐसे टूटा है। अफसर को दिखा भी दिया दिया था, सब पाइप चैम्बर पर टूटा हुआ है।
तो कहा हम सामने आके दिखावे ना वो।
साफ सफाई हुआ है तालाब का पूरा?
कहाँ एको जरा नहीं किया है।
कहा जाता है कि मिट्टी जो उस तालाब से निकाला जाता है उसको 180 फीट की दूरी पर उसको डालना होता है, लेकिन ये तो उसी के मेड़ में रख दिया।
हाँ। वो तो उठाया और वही आड़ में वहीं रख दिया मट्टी।
अच्छा,
फेंका कहाँ? बोला था एकदम सफाई कर देंगे, एक भी मट्टी इतना भी नहीं रहेगा।
आप लोगों की नज़र में लगता है कि पूरा जो टेंडर इसमें हुआ उस पर हुआ है।
हाँ। हुआ है।
हम्म।
तब
आगे अब आप क्या करेंगे? आप पिछले 2019 में आपसे ये जिम्मा लिया था, अभी तक आपको तालाब नहीं दिया, तो कैसे जीवन यापन करेंगे, कैसे जिएंगे?
अभी हम हम लोग को जो दिया था उसमें क्या करें, हम लोग को फंसा रहा है।
हम्म।
जो आप तालाब ले लीजिए, आज ही ले लेंगे, कल ही हमारे गर्दन पकड़ लेगा, वो तो निकल जाएगा, फंसेंगे हम लोग। ठीक।
इनका कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा गंदगी और पोल्यूशन स्वास्थ्य विभाग इस पर हमेशा सतर्क रहता है। Bokaro इस्पात का Bokaro जिले का स्वास्थ्य विभाग भी इस चीज़ को लेकर कितना सतर्क है ये उनको भी देखना है। और प्रदेश सरकार का जो पोल्यूशन और स्वास्थ्य विभाग है सबसे पहले उसको इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि इस तरह की लीपा पोती पर आखिर कब एक्शन लिया जाएगा, ताकि ये जो करप्शन का खेल इस प्रदेश में चल रहा है, हेमंत है तो हिम्मत है, ये हिम्मत इस देश के आम आवाम को कब मिलेगा, इस तरह की सूचना देने वाले को कब मिलेगा, या इसी तरह अधिकारी और टेंडर लेने वाले लूट खसोट करते रहेंगे। कैमरा पर्सन राशिक राय के साथ मैं राम नारायण शर्मा, थनडबरा, Bokaro.